आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अनुछेद 21 के बारे में जो भारतिय संविधान के तहत जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है कोई भी व्यक्ति ये नहीं चाहता है कि उसके लाइफ में कोई दूसरा अनुचित रूप से हस्तक छेप कड़े और प्रतियक व्यक्ति जो है अपने हिसाव से जीवन जीना पसंद करता है और ये उनका अधिकार भी है और हमारा संबिधान भी इस अधिकार को महतुर देते हुए भाग तीन में मौलिक अधिकार के तहत अनुचेद 21 के रूप में नागरिकों को जीवन और व्यक्ति गत सतंता की रक्षा के अधिकार की गारेंटी देता है अनुचेद 21 में प्रावधान है कि किसी भी व्यक्ति को कानुन द्वारा अस्थापित प्रक्रिया के अलावा उसके जीवन या व्यक्तिगत सतंता से वंचित नहीं किया जाएगा और इसे जीवन और व्यक्तिगत सतंता के अधिकार के रूप में जाना जाता है यहाँ अनुच्छेद राजी के विरूद किसी व्यक्ति के जीवन और व्यक्ति का सुतनता के अधिकार पर अतिक्रमन को रोकता है राजी की परिवासा अनुच्छेद 12 में दी गई है और इस पर अलग से वीडियो बनाया गया है यहाँ पर राजी का ताति परे है वैधानिक अधिकार रखने वाली सभी संस्थाओं से है जैसे केंद्र और राज अस्थर पर सरकार संसद अस्थानिय प्राधिकरन आदी और इस तरह से नीजी संस्थाओं द्वारा अधिकार का उलंगन इसके दायरे में नहीं है एक चीज और ध्यान में रखना है कि किसी भी नीजी व्यक्ति द्वारा किसी अनि व्यक्ति के इन अधिकारों का अतिक्रमन करना अनुच्छेद 21 का उलंगन नहीं होता है और इस मामले में जो पिडित व्यक्ति है उसके समस्या का उपाई अनुच्छेद 226 के तहत या फिर समानी कानुन के तहत होगा यह जो मौलिक अधिकार है यह प्रतियक व्यक्ति चाहे नागरिक हो या फिर वीदेशी हो सब के लिए समान रूप से उपलब्द है अनुच्छेद 21 से जुरे कई महत्पूर्ण मामले हैं जिसमें से कुछ केस के बारे में हम यहाँ ध्यान करेंगे और इन सब मामलों में नियालाय ने जो फैसला सुनाया है उस फैसले ने यह सुनिस्चित किया है कि अनुच्छेद 21 का दाइरा संकीर्ण और प्रतिवंधित नहीं है अनेक एतिहासिक निर्णायों से इसका लगातार विस्तार हो रहा है तो पहला जो इंपोर्टेंट केस है वो है एके गोपालन केस जो 1950 का मामला है 1950 के दसक तक अनुच्छेद 21 का दाइरा थोड़ा सा संकीर्ण था इस मामले में याचिका करता जो थे एक कम्यूनिस्ट ने तत थे उनको निवारक हिरासत अधिनियम 1950 के तत हिरासत में लिया गया था उन्होंने दावा किया कि इस तरह की हिरासत अवैद थी क्योंकि इससे सम्विधान के अनुच्छेद 19-1-D में दी गई उनकी आवाजाही की सोतंता का उलंगन हुआ और भारत ने इस प्रकार अनुच्छेद 21-द्वारा प्रदत उसकी व्यक्तिक सोतंता का भी उलंगन किया क्योंकि आवाजाही की सोतंता को किसी व्यक्तिकी व्यक्तिक सोतंता का एक हिसा माना जाना चाहिए ऐसा इनका ये जो नेता थे इनका उपिनियन था लेकिन अदालत ने कहा कि व्यक्तिकत स्वतंता का अर्थ भौतिक सरीर की स्वतंतरता है और इस परकार इसमें अनुछेद 19.1 के तहद दिये गया अधिकार सामिल नहीं है इसलिए व्यक्तिकत स्वतंता में कुछ अधिकारों को सामिल माना गया था जैसे सोने और खाने का अधिकार, जबकि स्वतंत रूप से घूमने का अधिकार अपेक्चाक्रित मामूली था और किसी की व्यक्तिगा स्वतंता में सामिल नहीं था और इस तरह से इस केस में व्यक्तिगा स्वतन्तरता को बहुतिक सरील की स्वतन्ता तक ही सिमित किया गया एक और इंपोर्टेंट केस था मेनका गांधी वनाम भारस संगिय 1978 का केस था इस मामले में सरूच नयले ने माना कि यातरा करने और देश से बाहर जाने के अधिकार को भी व्यक्तिगा स्वतन्ता के अधिकार में सामिल किया जाना चाहिए इसमें कहा गया है कि अन्छेद 21 में दी गई व्यक्तिगा स्वतन्ता का दारह सबसे व्यापक है और इसमें किसी व्यक्तिक की व्यक्तिगा स्वतंता से संबंधित विभिन परकार के अधिकार सामिल है और इसलिए व्यक्तिगा स्वतंता का देरा बहुत बढ़ा दिया गया और यह माना गया कि इसमें अनुछेद 21 के तहद दिये गए सभी अधिकारों के साथ साथ किसी व्यक्ति की व्यक्ति गस्वतंता से संबंदित अन्य सभी अधिकार भी सामिल है और ऐसा अधिकार केवल कानुन द्वारा इस्थापित प्रकिरिया द्वारा ही प्रतिवंदित किया जा सकता है जो निस्पक्ष उचित और उचित्थी होना चाहिए काल्पनिक दमनक इसने अधिकारों को सामिल करने के लिए अनुचेद 21 के दैरे का विस्तार करना जारी रखा है। समय के सास अनुचेद 21 के अंतरगत बहुत सारे अधिकार सामिल किये गए जिसमें से कुछ इंपोर्टेंट अधिकार यहाँ पर डाला गया है। जैसे की मानविये गरीमा के साथ जीने का अधिकार, प्रदूसन मुक्त जल और वायू सहित एक सभी पढ़ियावरन का अधिकार, खतरनाक उद्योग के खिलाप सुरक्षा जैसे अधिकारों को सामिल करना जारी रखा है। जीविका का अधिकार, निजता का अधिकार, आस्रे का अधिकार, स्वास्थी का अधिकार, 14 वर्ष की आयू तक मुफ्त सिक्छा का अधिकार, मुफ्त कानूनी सहायता का अधिकार, फिर है एकांत कारावास के विरुध अधिकार, त्वरित सुनवाई का अधिकार, हतकरी लगाने के विरुध अधिकार और अमान विये व्यवहार के विरुध अधिकार और भी बहुं सारे अधिकार है यह सब इंपोर्टेंट है ज्यादा अब जानते हैं सिक्षा के अधिकार के बारे में जो अनुछिद 21 एक अंतरगत दिया गया है यह अनुछिद घोसित करता है कि राज 6 से 14 वर्ष की आयू के सभी बच्चों को राज द्वारा निर्धारी तरीके से मुफ्त और अनिवारी सिक्षा प्रदान करेगा यहाँ पर यह ध्यान देने वाली बात है कि यह प्रावधान जो है केवल प्रारमभिक सिक्षा को मौलिक अधिकार बनाते है नाकि उची या फिर ब्यावसाईक सिक्षा को इस प्रावधान को 2002 के 86 सम्वेधानिक संसोधन अधिनियम द्वारा जोरा गया जिसने सम्वेधान में निमलिखित परिवर्दन किये 86 सम्वेधानिक संसोधन अधिनियम की द्वारा इस नए मौलिक अधिकार को अनुछेद 21A में जोरा गया जो की पहले अनुचेद 45 के तहत एक DPSP था Directive Principle of State Policy अनुचेद 45 की विसाय वस्तु को बदल करिया निर्देश दिया गया कि राज सभी बच्चों को 6 वर्स की आयोपूरी होने तक प्रारंबिक बच्चपन की देखभाल और सिक्षा प्रदान करने का प्रयास करेगा अनुचेद 55A जो की मौलिक कर्तबी से संबंधित है इसके तहत एक नया मौलिक कर्तबी जोड़ा गया है जो कहता है कि 6 से 14 वर्स की आयोपूरी के बीच प्रावधान को लागू करने के लिए संसद ने बच्चों को मुफ्त और अनिवारी सिक्षा का अधिकार RTI अधिनियम 2009 अधिनियमित किया है यह सुनिश्चित करना चाहता है कि प्रतीक बच्चे को पूर्णकालिक प्रारंभिक सिक्षा प्रदान करने का अधिकार है निलंबित होता है या फिर नहीं पहले जानते हैं अपातकाल के बारे में अपातकाल एक ऐसी सिति को संदर्वित करता है जहां आंत्रिक विद्रोह, बाहरी आकरमन या वितिये दिवालियापन से जुरी खतरना के स्थितियों से निवर्टने के लिए राज में अधिकारियों दूररा ततकाल कारवाई की अवस्यक्ता होती है भारत में आपातकाल इन तीन प्रकारों में से कोई भी हो सकता है राश्ट्रीय अपातकाल किसी राज में सम्वेधानिक मसिरी की विफलता और इसलिए वहां राश्टपति सासन लग जाता है आपातकाल की स्थिति में लोगों की स्थान्ता को अस्थाई रूप से टेंपरली रूप से निलमित किया जा सकता है इस तर्क के साथ की राजी को तबाही को रोकने और खतरना की स्थिती से प्रभावी ढंग से निवटने की आवस्यक्ता है भारतिय सम्विधान का अनुच्छे 369 जो है राष्टपती को भागतीन में दिये गए लोगों के मौलिक अधिकारों को एक विसिष्ट अवधी के लिए निलंबित करने का अधिकार देता है हलाकि इसके कुछ अपवाद भी है और चुकि अनुच्छे 21 जो है जीवन और व्यक्तिगस उतनता का अधिकार प्रदान करता है इसलिए इसे आपातकाल की स्थिती में भी अधिकारी योद्वाय निलंबित नहीं किया जा सकता है इसमें कहा गया है कि कानुन द्वारा अस्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगस उतनता से वंचित नहीं किया जा सकता है और यह प्रकिरिया जो है कानुन द्वारा स्थापित प्रकिरिया यह मनमानी यह अनुचित नहीं होना चाहिए जैसा कि अभी हमने केस समझा था मेनिका गांधी वाला इस मामले में यह मानिता प्राप्त है अनुचित 21 को अपातकाल के टाइम में भी निलंबित नहीं किया जा सकता है और यह सुनिस्चित करता है कि तनाव और खतरी के दोरान लोगों का सोसन नहीं किया जाता है और उनके पास अभी भी उनके बुनियादी और पूसित मानवाधिकार है अनुचित 21 के गैर निलंबन का यह जो प्रावधान है यह 1978 में सम्विधान के 44 संसोधन द्वारा लाया गया था जिसने अनुचित 20 और 21 को इसके दाइरे से बाहर करने के लिए अनुचित 369 में संसोधन किया था यानि की अनुचित 21 जो है यह अपातकाल के समय में भी निलंबित नहीं किया जा सकता है तो इस वीडियो में हमने जाना अनुचित 21 के बारे में जो की व्यक्ति को उनके जीवन और व्यक्तिगत सतन्ता की रक्षा का अधिकार देता है और सिक्षा के अधिकार के बारे में जो की एक बहुत ही महत्पूर्ण अधिकार है जिसको 86 समवेधानिक संसोधन अधिनियम 2002 के तहत 21 ए में जोरा गया इस अधिकार से रिलेटेड क्वेस्चन बहुत बार एक्जाम में पूछा जा चुका है उमीद है कि इस वीडियो से यह जो अधिकार है अनुछेदी कीस के अंतरगत यह आपका किलियर हो गया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे थैंक यू